हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों की काफ़ी रिक्वेस्ट के बाद आज हम इसका फुल वीडियो डालने जा रहे हैं, Sabyasachi blouse की कटिंग। तो ये पूरा पीस है, सबसे पहले इसको तीन सूत की मार्जिन देकर पूरे का पूरा पीस जहाँ जहाँ से आपका कटोरी का हिस्सा, स्लीव्स का हिस्सा, बैक का हिस्सा, सब आप पहले कटिंग करेंगे। इसी तरह से पूरे पीस को हम कटिंग करेंगे तीन सूत छोड़कर, जिसमें हमको करना है स्टिचिंग। मेज़रमेंट आपका कोई सा भी हो, तरीका यही होगा। हमने स्लीव्स की कटिंग की, स्लीव्स कट चुकी है। अब हम जो कटिंग करेंगे वो करेंगे बैक की। तीन सूत छोड़कर बॉटम पर, और शोल्डर से हमें सीधा काटना है ताकि जो भी हमारा साइज़ आएगा वो हम बाद में इसको निशान लगाएंगे। और उसके बाद जो साइड में दिख रहा है वो है हमारा कटोरी का दूसरा पार्ट। बैक का जो हमारा मेज़रमेंट है, लंबाई इसकी है थर्टी फोर, जिसका चौथा भाग हम निशान लगाएंगे साढ़े आठ इंच पर। लंबाई हमारी आएगी साढ़े चौदह इंच, जिसका हमने निशान लगाया हुआ है पंद्रह इंच। ढाई इंच हमको ब्रॉडनेस देनी है, आप पौने तीन इंच पर हमने निशान लगाया हुआ है। इसमें जो बढ़ा हुआ फैब्रिक है, सबसे पहले इसमें हम स्टिचिंग करेंगे, उसके बाद इसमें हम अस्तर जमाएंगे। आर्म होल हमको साढ़े छः, साढ़े पाँच, जो भी आपका अपना साइज है उसी तरह से निशान लगा लेना है। हमने लगाया हुआ है साढ़े पाँच इंच पर, क्योंकि ये एक थर्टी फोर साइज़ का ब्लाउज़ है। अब आता है नंबर कमर पर। कमर हमारी उनतीस इंच है, जिसका निशान हम सवा सात पर लगाएंगे और एक इंच इसमें प्लस करेंगे जो हमारी डॉट्स में आएगा। बाकी जितना मार्जिन है आप कटिंग कर सकते हैं। मार्जिन कटिंग करने के बाद इसको हम एक किनारे रखेंगे और अब हम कटिंग करेंगे फ्रंट की। चटका लगा लें ताकि ध्यान रहे कि हमने कहाँ से निशान को लगाया हुआ है। मेन फैब्रिक में ही सारा कुछ निशान लगेगा। उसके बाद इसी को रखकर हम अस्तर पर अप्लाई करेंगे। अब हमको कटिंग करनी है फ्रंट की। फ्रंट में भी सेम तरीका होगा, तीन सूत की सिलाई छोड़कर जो हमारी मार्जिन आएगी उसको हम सारा का सारा फैब्रिक कटिंग कर लेंगे। जहाँ से हमारी कटोरी का राउंड आएगा वहाँ पर हम थोड़ा सा ऊपर की ओर लगाएंगे निशान क्रॉस, ताकि आर्म होल कटिंग करने में किसी भी तरह की प्रॉब्लम ना हो। साइड योक बेल्ट हमने कटिंग कर लिया है।
क्योंकि ये एक अड़तालीस साइज़ का वर्क वाला ब्लाउज़ है और हमको बनाना है कितना, थर्टी फोर साइज़। अब ऊपर का जो योक नज़र आ रहा है ये हमारी कटोरी का टू पार्ट पार्ट है। फर्स्ट हम अभी कटिंग करेंगे। इसमें भी हमने तीन सूत का ही मार्जिन दिया हुआ है। ये आपको किसी भी साइज़ का ब्लाउज़ है, कटिंग का तरीका यही रखना है। जो वर्क है उसको हम पहले करेंगे सीधा। इसमें भी तीन सूत का मार्जिन और सीधा करेंगे। ऊपर से सीधा शोल्डर, सीधा शोल्डर कटिंग करने के बाद इसको हम बराबर करेंगे और देखेंगे हम अपना ब्रॉडनेस। ब्रॉडनेस जो आएगा हमारा वो आएगा ढाई इंच, जैसे हमने बैक पे लगाया हुआ था, और यहीं से हमारी एक स्टिचिंग होगी। उसके बाद इसको हम अस्तर पर जमाएंगे। अब हमको नीचे का योक रखकर लंबाई नापना है कि लंबाई हमको चाहिए कितनी, साढ़े चौदह इंच। तीन सूत का मार्जिन नीचे छोड़ दें। उसके बाद नेक की लंबाई नाप लें, नेक हमको कितना डीप चाहिए। उसके बाद आप पूरा आर्म होल का निशान लगाकर थोड़ा सा फैब्रिक बढ़ाकर कटिंग कर सकते हैं। उसके बाद नीचे का योक हम रखेंगे और लंबाई हमको चाहिए तैयार साढ़े चौदह, तो हम कटिंग करेंगे पंद्रह इंच। हमारी लंबाई बिल्कुल परफेक्ट आ गई। अब कमर हमारी हमको चाहिए उनतीस इंच यानी सवा सात, लेकिन क्योंकि साइड में वर्क ज़्यादा बच रहा है यहाँ पर हम डालेंगे डॉट्स। डॉट्स जब डालेंगे तो बेल्ट हमारा थोड़ा नीचे से हो जाएगा पतला और ऊपर का योक सामने की ओर खसक आएगा। अभी हमारा सेंटर आउट है। जब इसमें हम यहाँ से फोर इंच का निशान एक साइड से लगाकर डालेंगे डॉट्स, जो भी हमको कम करना है दो इंच तीन इंच, वो आपके मेज़रमेंट पर है। निशान हमने लगाया जैसे हमको डेढ़ इंच कम करना था। अब हमारा जब यहाँ से निशान आएगा तो हमारा थर्टी फोर में हम दो इंच प्लस करेंगे। कटिंग करने के बाद सारे पीस रखकर अस्तर पर इसी तरह से हम कटिंग कर लेंगे, जो कि हमने बैक बिल्कुल परफेक्ट काट ली, फ्रंट भी हमने परफेक्ट काट लिया। एक बूट की सिलाई से रखकर पूरा जमा कर हमको कटिंग कर लेना है। बैक में हमको बिल्कुल परफेक्ट अस्तर काटना है, जो कि हमारा स्टिचिंग होगा ऊपर से नेक कम होगा, उसमें हमको बिल्कुल बराबर ही कटिंग करना है। स्लीव्स भी हमारी कटिंग हो चुकी है। अब नेक्स्ट पार्ट में मिलते हैं।